हेलो स्टूडेंट्स, AKTU ने आज यानी 19 मई को दो सर्कुलर जारी किए हैं और ये जारी किए गए हैं आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट, आपके एग्ज़ाम को लेकर बहुत बड़ी अपडेट है। तो शैक्षिक सत्र 2021-22 के सम semester के, ठीक है, 21-22 के सम semester के रेगुलर और कैरी ओवर परीक्षा के कार्यक्रम के संबंध में ये जानकारी है। क्या है देखते हैं। 2021-22 के सम semester के रेगुलर और कैरी ओवर के समस्त पाठ्यक्रम के, चाहे नव नव प्रवेशित जो हैं उनके भी, और प्रथम वर्ष के प्रथम वर्ष के द्वितीय semester तथा बीटेक एवं बी फार्मा पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष के चतुर्थ semester में अध्ययनरत छात्रों को छोड़कर, यानी कि जो नव प्रवेशित छात्र हैं, ठीक है, उनके द्वितीय semester और जो बीटेक और बी फार्मा में द्वितीय वर्ष के चतुर्थ semester में अध्ययनरत छात्र हैं उनको छोड़कर अन्य सभी वर्षों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं की परीक्षाएं 25 मई से 15 जून के मध्य ऑफलाइन मोड में होने वाली थी, लेकिन अब नहीं होगी। जानकारी पहले दी गई थी और टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम भी जारी किया गया था कि उनके एग्ज़ाम 25 मई से 15 जून के बीच में होंगे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। बच्चों की चाहते कि सिलेबस अभी पूरा नहीं हुआ, सिलेबस पूरा कराया जाए, तो अब उनके एग्ज़ाम 4 जून से 27 जून के बीच में होंगे। ठीक है, 4 जून से 27 जून के मध्य आयोजित कराया जाना है और आपकी जो डेट शीट है वो अभी नहीं आई है, वो बहुत जल्द ही आपके पास उपलब्ध हो जाएगी। हम इसी चैनल पर आपको बता देंगे डेट शीट आपकी कब आनी है और कैसे आपके कब एग्ज़ाम होंगे। अब बढ़ते हैं दूसरे circular की ओर। दूसरी न्यूज़ क्या है, तो दूसरा circular भी आज का ही है, 19 मई का। इसमें क्या है, इसमें देखते हैं। इसमें क्या है, 2021-22 के सम semester के समस्त प्रथम वर्ष के द्वितीय semester और बीटेक एवं बी फार्मा पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष चतुर्थ semester को छोड़कर अन्य सभी पाठ्यक्रमों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के प्रयोगात्मक प्रोजेक्ट परीक्षाओं को ऑफलाइन मोड में कराने के संबंध हेतु, तो 25 मई से दो, 2 जून के मध्य, ठीक है, 25 मई से 2 जून के मध्य ऑफलाइन मोड में आयोजित कराया जाना है। इसमें प्रथम वर्ष के द्वितीय semester और बीटेक एवं बी फार्मा पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष के चतुर्थ semester को छोड़कर सभी पाठ्यक्रमों में अध्ययन अध्ययनरत छात्र छात्राओं की प्रयोगात्मक परीक्षाएं 25 मई से 2 जून के बीच में होगी। तो जैसे कोई अपडेट आती है और आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। एक ही और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank.